हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ORS के बारे में, जिसको हम लोग बोलते हैं Oral Rehydration Salts. तो लाइफ में कभी ना कभी ये आप लोगों ने एक ना एक बार पिया ही होगा, because जब भी आपके बॉडी में किसी भी तरीके का डिहाइड्रेशन होता है तो आपको डॉक्टर्स ये प्रिस्क्राइब करते हैं कि भाई आप ORS P लो। यूजुअली आपको डायरिया या फिर वॉमिटिंग होता है तो ORS पीने के लिए कहा जाता है, because आपके बॉडी में वाटर और इलेक्ट्रोलाइट्स का लॉस होता है। और अब हमारे पास सवाल पैदा होता है कि भाई क्या ORS हम लोग घर में बना सकते हैं अपने हिसाब से, मतलब हमारे किचन में ऐसे कुछ चीज़ अवेलेबल है तो यस वो बना सकते हैं, ठीक है, उसका अल्टरनेट बना सकते हैं, एग्जैक्टली सेम तो रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं। कई बार कंडीशन ऐसा होता है कि आप लोग को मेडिकल स्टोर जाने का टाइम नहीं होता है, फिर मेडिकल स्टोर दूर होता है और पेशेंट को ज़रूरी होता है कि इमीडिएटली वो चीज़ अटेंशन दिया जाए, ORS दिया जाए, ताकि उसकी जो स्थिति है उसमें सुधार हो। तो उस कंडीशन में फिर आप ORS खरीदने का जो टाइम है वो बचाना चाहेंगे और उस कंडीशन में घर में ही कुछ अल्टरनेटिव है उसका वो यूज़ करना चाहिए। तो यहाँ पर हम लोग दोनों चीज़ देखेंगे, जो मार्केट से हम लोग ORS लेते हैं वो प्लस घर में बनाते हैं वो दोनों कैसे करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, वो सारा चीज़ इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया हुआ है ORS का जो मार्केट में अवेलेबल होता है, एक बहुत अच्छा ब्रांड है, इलेक्ट्रल करके होता है ये ब्रांड, ये आप लोगों ने भी पिया होगा, एफडीसी कंपनी का है। ये एक लेंगे, ये एक छोटा वाला सैसे है जो हम लोग को 200 ml water में डिसॉल्व करना होता है। उसके बाद फिर घर में कैसे बनाते हैं ORS वो भी बना करके देखेंगे। फिर दोनों को मैं पी करके दिखाऊंगा कि भाई दोनों का टेस्ट कैसा है, क्या है। वैसे टेस्ट से तो उतना ज़्यादा कुछ आ, मतलब नहीं रहना चाहिए, मतलब होना चाहिए काम से हमारे बॉडी में जो इलेक्ट्रोलाइट है वो रिस्टोर होना चाहिए और वाटर है वो रिस्टोर होना चाहिए। तो इसके लिए हमने यहाँ पर, जैसा आप लोगों ने देख रखा है कि यहाँ पर दो ग्लास रखा है जो मेरे बिल्कुल चेहरे के सामने है, फिर भी मैनेज कर लो, ठीक है, ग्लास देख लो, मेरा चेहरा नहीं। तो हमने एक छोटा वाला ये इलेक्ट्रॉल का पैकेट लिया है और उसके बाद फिर इसको कट कर देंगे इस तरीके से आराम से। और कट करने के बाद पूरा ये छोटा वाला पैकेट है इसलिए इसको एक ग्लास में डिसॉल्व करना होता है, बड़ा वाला पैकेट को वन लीटर में डिसॉल्व करना पड़ता है। तो यूजुअली हमें फ्रेश ही बनाना चाहिए, तो छोटा वाला पैकेट अच्छा होता है कि एक, एक ग्लास में डिसॉल्व कर लो और उसके बाद फिर उसको पी लो। तो इसको पहले डिसॉल्व कर लेते हैं। तो ये ऑलमोस्ट डिसॉल्व हो गया। अब हम लोग देखते हैं कि ORS का इंग्रेडिएंट क्या-क्या होता है, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि हम लोग घर में ORS कैसे बना सकते हैं। तो इसका इंग्रेडिएंट देखा जाए तो यहाँ पर इसका मैं डायग्राम लगा दूंगा, फोटो लगा दूंगा। तो इसमें होता है, जैसे कि ये 4.4 ग्राम है, तो इसमें होता है सोडियम क्लोराइड मतलब नमक 0.52 ग्राम, पोटेशियम क्लोराइड 0.30 ग्राम, उसके बाद होता है सोडियम साइट्रेट, एज पर सारा इंडियन फार्माकोपिया है, वो होता है 0.58 ग्राम। उसके बाद इसमें है डेक्सट्रोस एनहाइड्रेस, वो है 2.70 ग्राम। तो सबका काम क्या होता है मैं बता देता हूँ। सोडियम क्लोराइड और पोटेशियम क्लोराइड आपका जो इलेक्ट्रोलाइट है उसको मेंटेन करने का काम करता है। साइट्रेट, सोडियम साइट्रेट भी आपका इलेक्ट्रोलाइट प्लस एक बफरिंग का काम करता है। और उसके बाद इसमें डेक्सट्रोज भी होता है, तो डेक्सट्रोज से क्या होता है आपको इमीडिएटली कैलोरी मिल जाती है, मतलब एनर्जी मिल जाता है। तो जो लो फील कर रहा होता है, जिसके पास एनर्जी नहीं होता है, उसके पास थोड़ी सी एनर्जी आ जाती है। तो ये हो गया कंपोजिशन। अब इसका अल्टरनेटिव हमारे पास क्या है, जैसे कि सोडियम क्लोराइड है तो सोडियम क्लोराइड का अल्टरनेटिव हमारे घर में क्या होता है, नमक होता है, तो नमक यूज कर लेंगे। उसके बाद डेक्सट्रोज है, जहां से आपको कैलोरी मिलेगी, एनर्जी मिलेगी, तो डेक्सट्रोज का अल्टरनेटिव हमारे किचन में क्या होता है, शुगर होता है, मतलब चीनी जो होता है वो होता है। चीनी में क्या होता है, सुक्रोज होता है, वो भी एक टाइप का शुगर है, उससे भी एनर्जी मिल सकती है, तो वो यूज़ कर लेंगे। उसके बाद फिर पोटेशियम क्लोराइड है, मतलब वहाँ से हमें पोटेशियम मिलेगा, प्लस हमें साइट्रेट चाहिए, तो उसके लिए हम लोग ये जो है नींबू जो है, नींबू यूज़ करेंगे। तो इसमें इसमें प्रेजेंट होता है, मतलब विटामिन से जो सिट्रिक एसिड है, तो इसमें साइट्रेट भी प्रेजेंट होता है, प्लस इसमें आपका पोटेशियम का भी अमाउंट प्रेजेंट होता है, तो वो दोनों कमी को ये नींबू पूरा कर देता है। तो अब हम लोग देखते हैं पहले कि इसमें हम लोग डाल देते हैं एक चुटकी नमक, ठीक है। तो चुटकी में तो मैं नहीं लूँगा क्योंकि मेरा हाथ फिर ख़राब हो जाएगा, अभी मेरे को वीडियो बनाना है। तो ये लगभग एक चुटकी मैंने नमक डाल दिया, आपको दिख रहा होगा। उसके बाद इसमें डालते हैं थोड़ा सा चीनी। तो चीनी कितना डालेंगे, ये लगभग एक चम्मच, एक टीस्पून फुल चीनी, एक चम्मच चीनी हमने डाल दिया। उसके बाद एक जो नींबू होता है इसका हाफ पोर्शन डालेंगे, इसको काट लेते हैं आसानी से हम लोग, रस ना गिरे स्टूडियो पे, इसी के ऊपर काटा जाए। ये, ये हाफ नींबू है, इसका रस डाल देते हैं इसमें। तो ये लगभग हाफ नींबू का हमने रस डाल दिया है। तो इसको भी हम डिसॉल्व कर लेंगे। इसको डिसॉल्व करने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा और इसके लिए हमें ड्रिंकिंग वाटर यूज़ करना है। यदि आपके पास ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबल नहीं है, मतलब आपको लगता है आप श्योर नहीं हो कि वो ड्रिंकिंग वाटर है कि नहीं है, तो आप उस पानी को बॉयल कर लीजिए, बॉयल करके ठंडा कर लीजिए, 10 मिनट बॉयल करके ठंडा कर लीजिए, फिर उस पानी को आप यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज ड्रिंकिंग वाटर या फिर आरओ वाटर वगैरह जो भी है आप यूज़ करना चाहें वो कर सकते हैं।
ORS को किसी जूस के साथ या फिर दूध के साथ यूजुअली हमें नहीं देना चाहिए, हमें नॉर्मल वाटर के साथ ही लेना है इसको। तो ये ऑलमोस्ट डिसॉल्व हो गया, इसको भी एक बार डिसॉल्व कर लेते हैं। तो ये ORS हमारा रेडी है। तो ये वाला हमारा मार्केटेड वाला है, ये वाला हमने घर से बनाया है, ठीक है। तो दोनों को अब पी करके हम देखते हैं कि कौन सा कैसा है। पहले मार्केट वाला मैं पीता हूँ, तो वैसा ही है जैसा टेस्ट आता है ORS का, और इसका टेस्ट थोड़ा सा बेटर है because इसमें पूरा नींबू का अच्छे से टेस्ट आ रहा है। इसमें थोड़ा सा मेडिसिन वाला जो टेस्ट होता है ना, वैसा टेस्ट आ रहा है, इसमें नींबू वाला टेस्ट आ रहा है। तो टेस्ट तो इसका अच्छा है, बट हम लोग कंटेंट की बात करें, इलेक्ट्रोलाइट्स की बात करें, तो इसमें अप्रोप्रिएट अमाउंट में रहता है इलेक्ट्रोलाइट, तो ये बेटर होता है हमारे हेल्थ के लिए और टेस्ट के हिसाब से ये ज़्यादा अच्छा है। बट यदि ये वाला मार्केटेड वाला अवेलेबल नहीं है आपके पास या फिर मेडिकल स्टोर दूर है, इमीडिएटली आपको देना है, तो आप ये वाला दे सकते हैं, because आपके घर में तो नमक रहता ही है, शुगर रहता ही है, नींबू भी मिल ही जाता है और इसमें खर्चा भी बहुत कम आता है। ये लगभग फोर रुपीज़ समथिंग का है, देख के बता देता हूँ कितने का है। हाँ, चार ही रुपये का है। इलेक्ट्रॉल जो है ये वाला चार रुपये का पड़ता है और ये वाला कितने का पड़ेगा, नींबू दो रुपये का एक आता है लगभग, कहीं कहीं डेढ़ रुपये पड़ेगा, तो एक रुपये मान के चलो, आधा नींबू का एक रुपया, और उसके बाद फिर चीनी वीनी सब मिला करके पचास पैसे में हो जाएगा, पचास पैसा भी ज़्यादा ही है। तो ये इसका खर्चा दो रुपये, इसका खर्चा चार रुपये है, तो ये सस्ता भी पड़ेगा। ये वाला पहले ख़त्म करते हैं क्योंकि इसका टेस्ट अच्छा है ना, बाद में हमेशा जिसका टेस्ट अच्छा है वो पीना चाहिए। तो मेरे को भाई वीडियो के चक्कर में बहुत अच्छे इलेक्ट्रोलाइट मिल गए होंगे अभी, प्लस पानी भी अच्छे से मैंने दो ग्लास पी लिया है, मेरा आवाज़ भी चेंज हो गया है। अब वीडियो को हम लोग फर्दर प्रोसीड करते हैं, जिसमें हम लोग यूज़ देखेंगे ORS का, उसको कैसे यूज़ करते हैं, सारा चीज़ देखेंगे। अब हम लोग देख लेते हैं uses of this ORS salts। तो इसमें जो फर्स्ट यूज है, to restore body fluid and electrolytes lost due to dehydration. तो किसी भी तरीके से हमारी बॉडी में डिहाइड्रेशन हो गया होगा, उसकी वजह से बॉडी का जो फ्लूइड है, पानी है, वो निकल गया और उसकी वजह से इलेक्ट्रोलाइट्स भी लॉस हो जाते हैं, तो उसको रिस्टोर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। सेकंड है जीआईटी डिसऑर्डर्स, मतलब गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट का जो भी डिसऑर्डर है, चाहे वो डायरिया हो या फिर वोमिटिंग हो, दोनों ही कंडीशन में इलेक्ट्रोलाइट और बॉडी फ्लूइड दोनों ही बहुत तेज़ी से डिक्रीज होता है, तो उसको रिस्टोर करने के लिए ORS दिया जाता है। फिर होता है ट्रीटमेंट ऑफ मेटाबॉलिक एसिडोसिस। तो किसी भी तरीके का मेटाबॉलिक एसिडोसिस होगा, मतलब एसिडोसिस क्या होता है, ब्लड का जो पीएच है एसिडिक लेवल में चला जाता है, तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, ट्रीट करने के लिए जो ORS है वो दिया जाता है। नेक्स्ट होता है muscle cramping cause due to lack of water और इलेक्ट्रोलाइट। तो कई बार क्या होता है, वाटर की कमी के कारण या फिर इलेक्ट्रोलाइट की कमी के कारण मसल में क्रैम्प आने लगते हैं, ठीक है, मसल ठीक से काम नहीं लगता है, अचानक से मतलब उसमें क्रैम्प से आ जाता है, क्रैम्प तो पता ही होगा आपको। तो उसको ठीक करने के लिए इलेक्ट्रोलाइट का जो सोल्यूशन है वो पीने के लिए दिया जाता है और उससे काफ़ी हद तक ठीक हो जाता है।
नेक्स्ट इसमें होता है बूस्ट योर एनर्जी लेवल। तो जैसा कि मैंने बताया कि ORS में डेक्सट्रोज होता है और जो हम लोग घर में बनाते हैं उसमें शुगर यूज़ करते हैं, तो उससे क्या होता है, इमीडिएटली एनर्जी मिलता है, कैलोरीज मिलती है, तो जो आपका एनर्जी लेवल होता है वो बूस्ट हो जाता है और जो ऐसे थका मारा सा इंसान होता है ना वो ठीक हो जाता है। अब इसमें नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं direction for use of ORS। ORS को हमें कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। Dissolve the contents of the packet in the amount of drinking water indicated on the packet. तो जो भी पैकेट आप ले रहे हैं, जैसे कि ये है कि एक गिलास के लिए था, मतलब 200 ml water के लिए था, तो एक गिलास में डिजोल्व करेंगे। बड़ा वाला पैकेट होता है 1 लीटर में डिजोल्व करना होता है, तो अकॉर्डिंगली वो पैकेट में जैसा लिखा होगा उसके अकॉर्डिंगली ड्रिंकिंग वाटर में आपको डिजोल्व कर लेना है। और जैसा कि मैंने बताया कि ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबल नहीं तो बॉयल करो वाटर को 10 मिनट तक, कूल करो, फिर उस वाटर में डिजोल्व करो। और उसके बाद add the contents, stir to mix all the ingredients properly and then you can drink it. तो उसके बाद ये फोड़ करके पूरा उसमें डाल देना, अच्छे से उसको स्टीर कर देना है, घोल देना है, उसके जो सॉल्यूशन है उसको पी लेना है। Always make a fresh drink every time and throw away the solution. ठीक है, यदि आपको पीना है तो आपको हमेशा फ्रेश बनाना चाहिए, उसको पीना चाहिए, इसलिए ये छोटा वाला प्रीफर किया जाता है, क्योंकि बड़ा वाला जैसे आप बनाओगे 1 लीटर बनाओगे तो इकट्ठे तो नहीं पी पाओगे, उसको 3-4 बार करके पियोगे, तो 3-4 बार करके भी पी सकते हो उसको। तो बना करके उसको प्रॉपरली क्लोज करके रखो, बॉटल में ढक्कन क्लोज करके, और वो जो बना हुआ ORS solution है उसको 24 आवर से ज़्यादा आपको नहीं रखना है। वैसा रखोगे तो क्या होगा, उसमें बैक्टीरियल ग्रोथ वगैरह के चांसेस रहते हैं और अल्टीमेटली आपका जो तबीयत है और ख़राब कर देगा। सो I hope ORS के बारे में कंप्लीट डिटेल्स आपको पता चल गया होगा। Thank you so much.